Hello everyone, Shalini deled class में एक बार फिर आपका बहुत स्वागत है। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को डेली बेसिस पर कर रहे होंगे। आपके पेपर जब भी होते हैं ये मैटर नहीं करता, आप अपनी पढ़ाई को डेली बेसिस पर करते रहिए, पेपर जब टाइम पे होगा वो हो जाएगा, लेकिन आप जब प्रिपेयर रहेंगे तभी तो आप अच्छा नंबर ले आ पाएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है और यही आपका काम है कि आप अपनी पढ़ाई को डेली बेसिस पर करते रहिए, बिल्कुल भी उसमें डिले मत करिए। आज का जो टॉपिक है जिस पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो कंप्यूटर से रिलेटेड है। आपको कंप्यूटर दो सेमेस्टर में पढ़ना है, फर्स्ट सेमेस्टर में और थर्ड सेमेस्टर में, अल्टरनेट है ये और बेसिक कंप्यूटर है, कोई बहुत दिक्कत की बात नहीं। आप तो एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ ही करते हैं, बहुत सारे लोग लैपटॉप डेस्कटॉप यूज़ करते हैं, तो उन्हें बहुत प्रॉब्लम नहीं होगी, बस चीज़ों को समझना है और बहुत सारे लोग को ये आता भी है, तो इसमें कोई बहुत प्रॉब्लम नहीं है, आप आसानी से उसमें कर सकते हैं। और स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आप लिख कर अच्छा नंबर गेन कर सकते हैं। पच्चीस नंबर का पूरा पेपर है और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी आते हैं। सिंपल, इसमें सिलेबस थोड़ा ब्रॉड है लेकिन कोई बहुत दिक्कत की बात नहीं, क्वेश्चन बहुत नॉर्मली पूछे जाते हैं नॉर्मल बेसिस पे, तो कोई बहुत घबराने की बात नहीं। हाँ ये है कि आपको ये चीज़ें एक बार पढ़नी होगी थरोली फोकस कर कर। आपको इसका जो पीडीएफ है टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, आप वहां से ले लीजिएगा। ये मेरी हैंडमेड नोट है, मैंने इसको वन नोट पर सिस्टम पर बनाया है। चलिए अपने टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं। यहाँ आज का जो टॉपिक है वो कंप्यूटर का इतिहास पहला टॉपिक है और हमारी कंप्यूटर की पहली क्लास है ये शालिनी DElEd क्लासेस। आवश्यकता आविष्कार की जननी होती है, ये सब आप पहले से ही जानते हैं। यह कहावत कंप्यूटर के आविष्कार के लिए ही सबसे सटीक बैठती है, क्योंकि मनुष्य के द्वारा एक तीव्र व सटीक गणना करने वाली युक्ति यानी कि डिवाइस की निरंतर मांग व खोज ने ही कंप्यूटर का आविष्कार किया है। जो ये कंप्यूटर की खोज है हुई है, ये क्यों हुई है? किसी चीज़ की जो खोज होती है, कोई चीज़ बनाई जाती तभी बनाई जाती है जब हम उसको इसकी ज़रूरत जो होती है उसको महसूस करते हैं कि हाँ हमको इसकी ज़रूरत है, तो हम उस चीज़ के लिए खोजबीन करना शुरू करते हैं। फिर वो क्या होता है कि हम बार बार करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, फिर बाद में वो एक खोज बनकर एक नया मॉडल तैयार हो जाता है। फिर दिया है कंप्यूटर की खोज, आविष्कार तथा सुधार का इतिहास पच्चीस सौ वर्ष से अधिक प्राचीन है। जो इसकी जो ये खोज है, जो इसकी डिस्कवरी है, जो इसमें चेंजेस है, जो इसका हिस्ट्री है, जो इतिहास है, वो पच्चीस सौ वर्ष से भी अधिक प्राचीन पुराना है। आगे बढ़ते हैं। सन अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में चार्ल्स बेबेज ने एक गतिशील मशीन की रूपरेखा तैयार की जिसका नाम क्या था? एनालिटिकल इंजन रखा था। क्या नाम रखा था? Analytical engine. यह यंत्र पूर्णतया स्वचालित बनाया गया था, जो खुद से चले, जो खुद से वर्क करे। यह यंत्र गणित की आधारभूत क्रियाएं सफलतापूर्वक क्रियान्वयन कर सकता था। इसका जो एक डिवाइस थी, यंत्र था, जो मैथ के क्वेश्चंस थे, जो उनकी जो ऑपरेशंस थे, उनको बहुत सफलतापूर्वक बहुत आसानी से कर सकता था, करता था। यह पांच कारणों पर या पंच कार्डों पर कुछ मिस्टेक है, आप यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ पे पांच कारणों नहीं पंच कार्ड होगा, पंच कार्ड है यहाँ पे, यहाँ पे पंच कार्ड है, ठीक है, आप सही कर लीजिएगा। यह पंच कार्ड पर संग्रहित निर्देश यानी जो हम उसको इंस्ट्रक्शन देते हैं के समूह द्वारा निर्देशित होकर कार्य करती थी, उसके द्वारा इसको इंस्ट्रक्शन दिया, आदेश जाता था। इसमें निर्देशों को संरक्षित करने की क्षमता थी, मतलब उसको इंस्ट्रक्शंस को स्टोर करने की कैपेबिलिटी थी। यह मशीन स्वचालित रूप से परिणाम भी छाप सकती थी। ये जो मशीन थी, जब इसको आदेश दिया जाता था कि ये ये करना है, उसको करने के बाद वो जो आउटपुट रहता था, जो रिजल्ट रहता था, उसको छाप सकती थी। फिर यहाँ पे दिया है, यह मशीन एनालिटिकल इंजन ही आधुनिक कंप्यूटर का आधार बनी। जो ये आधुनिक कंप्यूटर, मॉडर्न कंप्यूटर जो आ रहे हैं, तो ये जो एनालिटिकल इंजन जो एक डिवाइस है, यही जो है कंप्यूटर का, आधुनिक कंप्यूटर, मॉडर्न कंप्यूटर का बेस बनी है। इसी कारण से चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक, फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। किसको कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। जो ये पैराग्राफ हमने पढ़ा, इसमें सबसे पहला क्वेश्चन अगर कुछ पूछा जाएगा तो आप देख सकते हैं फादर ऑफ कंप्यूटर कौन थे, who is the father of computer, तो आप बताएंगे चार्ल्स बेबेज। सबसे पहला जो ये गतिशील मशीन रूपरेखा बनाई गई, क्या नाम था? Analytical engine. दो क्वेश्चंस कंप्लीट है यहाँ से। I hope आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं। फिर हम आगे देखते हैं जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर की पीढ़ियाँ क्या है। कंप्यूटर की कार्य करने की क्षमता के आधार पर ही पीढ़ियों में वर्गीकृत किया गया है। जो कार्य क्षमता का मतलब उनकी जो योग्यता होती है, उनकी जो एबिलिटी होती है, उनकी काम करने की जो ताकत होती है, कार्य क्षमता वही होती है। तो उनका उन्हीं के बेस पर पीढ़ियों में बांटा गया है। इसमें पांच पीढ़ियां हैं। कंप्यूटर की पीढ़ियां कितनी है? पांच। तीसरा क्वेश्चन, ठीक है, पांच है। पहली पीढ़ी, फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, इसकी जो ये टाइम कंडीशन 1942 से लेकर 1955, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि फर्स्ट जनरेशन का टाइम पीरियड क्या था। तो आप इसमें कि-, किसका यूज़ हुआ था? वैक्यूम ट्यूब का यूज़ हुआ था। तो पूछा जाता है कि कब वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किस जनरेशन में हुआ था? तो फर्स्ट जनरेशन में। फर्स्ट जनरेशन में किसका इस्तेमाल किया गया था? वैक्यूम ट्यूब का किया गया था। क्या उसका टाइम पीरियड था? 1942 से 90। एक एक पीढ़ी से तीन क्वेश्चन मोटे मोटे तैयार होंगे आपके। आगे देखते हैं दूसरी पीढ़ी है सेकेंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, 1956 से लेके 1965 तक है। इसमें किसका इस्तेमाल किया गया था? ट्रांजिस्टर का। अब इस पीढ़ी से भी वही सेम क्वेश्चन, इसका एज पूछेगा, जो इसका काल है, समय है, वो पूछेगा। किस किसका यूज़ हुआ, किसका यूज़ किया गया था? ट्रांजिस्टर का यूज़। ट्रांजिस्टर का यूज़ कब किया गया? दूसरी पीढ़ी में क्या समय था, ये चीज़ें। तीसरा यहाँ पर है, इसका भी टाइम पीरियड आपसे पूछेगा और एकीकृत सर्किट का यूज यानी कि यूनिट इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज़ किया गया था। सेम क्वेश्चन यहाँ पर भी राइज करेगा। एक एक जनरेशन से तीन क्वेश्चन आपके बनेंगे। चौथा है माइक्रो प्रोसेसर का यूज़ किया गया था, इसका टाइम पीरियड 1976 से 900 तक था। फिर पांचवी पीढ़ी है जो 990 से लेके अब तक वर्तमान में चल रही है, जहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ आप देख सकते हैं। कार, रोबोट क्या नहीं बन गया, तो एआई का ज़माना ही चल रहा है।
क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। अब हम यहाँ पे एक एक जनरेशन के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि क्या क्वेश्चन बनते हैं और हमें पता होना चाहिए। जैसे यहाँ पे दिया है, पहला है कंप्यूटर की प्रथम पीढ़ी, फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, सन 1946 से सन 56 तक विकसित हुए कंप्यूटर को प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर के रूप में मान्यता प्राप्त हुई है। इस पीढ़ी के कंप्यूटर में डायोड वाल्व वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया। किसका यू प्रयोग किया गया? वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया। इसमें वाल्व होने वाले होने के कारण, इसमें जो ये वाल्व वैक्यूम ट्यूब उसके कारण से इलेक्ट्रॉनिक स्विच की भांति प्रयोग किया गया है, इलेक्ट्रॉनिक स्विच ऑन ऑफ की तरह। यहाँ पे दिया है ENIAC, electronic numerical integrator and calculator, प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर है। इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो बता रही हूँ आपको, उसको डिस्कस करिए, सुनिए। टाइम पीरियड मैंने पहले बताया किसका यूज़, वैक्यूम ट्यूब का यूज़ है। दूसरा यहाँ पे एग्जाम देख, प्रथम इलेक्ट्रॉनिक पीढ़ी का जो कंप्यूटर है वो कौन सा है, वो इनैक है। इनैक का फुल फॉर्म पूछता है, यही नहीं कि DElEd के एग्जाम, जिस एग्जाम में कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आता है वहाँ पे इनैक का फुल फॉर्म पूछेगा, बहुत बार है। ठीक है, बात आगे बढ़ते हैं। अब इनैक किस तब का कंप्यूटर है, तो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर है। दूसरा है कंप्यूटर की द्वितीय पीढ़ियाँ, सेकेंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर। सन आपको बता दिया है, सन 1956 से 1964 तक विकसित हुए कंप्यूटर को द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर के रूप में मान्यता प्राप्त हुई है। सन 1948 में ट्रांजिस्टर का आविष्कार हुआ था। इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में एक क्रांति सी ला दी थी। तो द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर वैक्यूम ट्यूब के स्थान पर ट्रांजिस्टर का पहले पहले जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया गया था और दूसरे जनरेशन में ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, बात आगे बढ़ते हैं। थर्ड जनरेशन यहाँ पे जो दी है, तीसरी पीढ़ी जो दी है, सन इसका 1964 से 1970 है के कंप्यूटर को द्वितीय पीढ़ी में रखा गया है। इस पीढ़ी के कंप्यूटर ट्रांजिस्टर के स्थान पर इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग होने लगा है। एक आईसी में ट्रांजिस्टर, रजिस्टर, कैपेसिटर तीनों को ही समाहित किया गया है। आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वही है। अब यहाँ पे क्या है कि ट्रांजिस्टर के स्थान पर इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल किया गया है और जो ये आईसी होता है इसमें ट्रांजिस्टर लगा होता है, ऐसे छोटा छोटा ट्रांजिस्टर होता है, ट्रांसफार्मर की तरह आपको लगेगा ऐसे देखने में। बहुत सारे ट्रांजिस्टर कैपेसिटर मदरबोर्ड में लगाए जाते हैं, आईसी के अंदर, इतनी बड़ी सी आईसी के अंदर लगाए जाते हैं सर ट्रांजिस्टर, रजिस्टर, कैपेसिटर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर दिया है कंप्यूटर की चौथी पीढ़ी, फोर्थ जनरेशन ऑफ कंप्यूटर क्या है, 1970 से लेकर आज तक कंप्यूटर की जो ये चतुर्थ पीढ़ी है कंप्यूटर में रखा गया है। यहाँ पे लार्ज स्केल इंटीग्रेशन कंप्यूटर्स के इसके अंदर आते हैं। अब इसमें जो है 1975 तक मान के चलिए, वेरी स्केल, यहाँ पे वी एल एस आई का भी फुल फॉर्म पूछा जाता है, लार्ज स्केल का इंटीग्रेशन चिप के निर्माण में पूरी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के ही चिप में ही पाना संभव होता है। ये एक चिप के रूप में इंटीग्रेट किए गए हैं और इसका इस्तेमाल हो रहा है, इन्हीं के बेस पे कंप्यूटर्स बनाए गए हैं। फिफ्थ जनरेशन यहाँ पे देख सकते हैं, पंचम पीढ़ी के है। यहाँ पे यह पीढ़ी अभी विकास में स्थिति में है, इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग किया गया है।
इनसे वॉइस रिकॉग्निशन और इमेज कंट्रोल के कार्य होते हैं। आपके लिए सारी जनरेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, ऊपर के जो तीन जनरेशन है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसका जो टाइम पीरियड है वो इंपॉर्टेंट है और किस किसका यूज़ करके उसको बनाया गया है वो इंपॉर्टेंट है। क्लियर है बात? I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लग रहा होगा। आगे बढ़ते हैं। अभी तक हमने कोई भी चीज़ पढ़ने से पहले मैं मैनी टाइम कहती हूँ कि उस चीज़ का बेस जानिए, उसका पास जानिए, ताकि आपसे कोई कुछ, अगर आप कंप्यूटर पढ़ रहे हैं तो आपसे बेसिक क्वेश्चन पूछा जाएगा, what do you mean by computer, आप कंप्यूटर से क्या समझते हैं। तो इस चीज़ की नॉलेज आपको होनी चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि आपको एग्जाम में आएगा तभी आप इस चीज़ को पढ़ेंगे या समझेंगे। ठीक है बात, आगे देखते हैं। यहाँ पे दिया है कंप्यूटर क्या है, what is computer. Computer की यहाँ पे हमें डेफिनेशन है, computer is an electronic device that take input and process it और give output using output device. Computer एक ऐसे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो इनपुट को लेती है, फिर उस पर अपना प्रोसेस करती है, काम करती है, फिर उसको आउटपुट के रूप में आउटपुट डिवाइस पर भेज देती है, यानी कि स्क्रीन पर भेज देगी कंप्यूटर के। और प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है, वहाँ पे अगर आप चाहते हैं तो वो आपको वहाँ पे मिलेगा। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। दिया है कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग मशीन है। कंप्यूटर क्या है? तो कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग मशीन है जो यूज़र से इनपुट के रूप में डाटा को लेती है। जो यूज़र जो होता है, जो इनपुट देते हैं वो क्या होता है, वही डाटा होता है। जो यूज़र जो यूज़ करने वाला आदमी या व्यक्ति या जो भी होता है उससे इनपुट को लेती है और फिर डाटा को सेव करती है और फिर सेव किए डाटा में प्रोसेस करके उसको रिजल्ट देती है, जिसको हम आउटपुट के रूप में यूज़र को दे देते हैं। यहाँ पे क्या हुआ, पहले सबसे पहले किसी यूज़र ने इनपुट दिया, इनपुट वो डाटा के रूप में ले ली, फिर उसने क्या किया, उस डाटा को अपने सिस्टम में ले जाके स्टोर कर लिया। फिर जो स्टोर किया तो उस पर क्या किया, उसने वर्क किया। वर्क करने के बाद जब काम पूरा हो गया, जो उसने इंस्ट्रक्शन दिया था कि ये चीज़ को जोड़ना है या घटाना है, तो उसने आउटपुट के रूप में सामने आपके प्रेजेंट कर दिया। आई बात समझ में? आगे बढ़ते हैं। अब जैसे आप देख सकते हैं बहुत ही एग्जांपल का, बहुत ही बेसिक एग्जांपल जो आपने डेली लाइफ में यूज़ करते हैं वो मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ। जैसे कैलकुलेटर है तो ये एक प्रकार का आप मिनी कंप्यूटर समझ सकते हैं, एक भी कंप्यूटर एक प्रकार का कंप्यूटर, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है और उसमें हम क्या करते हैं, कुछ इनपुट देते हैं। जैसे हमने डाला दो, दो प्लस चार, ठीक है, दो प्लस चार तो क्या आएगा, छः आएगा। तो हमको क्या करता है वो जोड़ के हमको आउटपुट दिखा देता है ना। तो ऐसे ही है, ऐसे यही सेम काम कंप्यूटर में भी होता है। एक एग्जाम्पल और देख लीजिए, जैसे आप मान लीजिए आप कंप्यूटर में कोई दो नंबर का सम करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको कंप्यूटर में दो नंबर डालने पड़ेंगे। फिर कंप्यूटर उन दो नंबर को लेकर उनको जोड़ेगा और फिर उनको रिजल्ट आएगा, उस आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर जो दिखेगा। इस पूरी प्रक्रिया में आपने जो दो नंबर को डाला वो क्या है, वही इनपुट। जो दो नंबर आपने डाला मतलब फाइव प्लस फाइव, दो नंबर आपने डाले, यही डाटा यही इनपुट है, उसको हम इनपुट कहते हैं। फिर उन दो नंबर का जो सम कंप्यूटर ने किया उसको हम प्रोसेस कहते हैं, मतलब कि जो उसने जोड़ा अपने सिस्टम में ले जाके उसको हम प्रोसेस कहते हैं। उसके बाद कंप्यूटर स्क्रीन में आपको रिजल्ट जो देखने को मिला है वो क्या है, वो आउटपुट है। कंप्यूटर स्क्रीन पर सॉफ्ट कॉपी के रूप में जो रिजल्ट मिलता है वो क्या है, उसका आउटपुट है। तो आप यहाँ पे मोटा मोटा समझिए, इनपुट फिर प्रोसेस फिर आउटपुट।
सिंपल तीन प्रोसेस में काम हो रहा है ना, input process output, input process output. ठीक है बात, आगे बढ़ते हैं। ये देखिए मैं आपको एक इमेज के फॉर्म में भी दिखा दूं, देख सकते हैं input process output, input process output, तीन चीजें हैं। ऐसे ही सारा काम हो रहा है, ऐसे ही होता है। क्लियर है बात, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कंप्यूटर के बारे में कुछ चीजें यहाँ पे हैं जो इम्पोर्टेंट है। देखिए computer numerical, non numerical, arithmetic और लॉजिकल दोनों ही तरह की गणना को बड़ी आसानी से प्रोसेस करता है। कंप्यूटर जो होता है, जो न्यूमेरिकल होते हैं, नॉन न्यूमेरिकल होते हैं, कोई भी इनपुट जो दिया जाता है उसको बहुत ही आसानी से प्रोसेस करता है, कैलकुलेशन करता है। ठीक है बात, क्लियर है पॉइंट। दूसरा पॉइंट देखते हैं, कंप्यूटर पहले से लिखे गए प्रोग्राम के अनुसार चलता है। अब जैसे कंप्यूटर है, ये सोचना चाहिए, बच्चों के दिमाग में आता है कि हमने जो इनपुट डाला, हमने वहाँ पे एक सिंबल लिख दिया, हमने वहाँ पे दो प्लस दो लिख दिया, उसको कैसे पता है कि आप ये जोड़ है या ये दो है, ये है। तो जो कंप्यूटर होता है वो बाइनरी लैंग्वेज को समझता है ज़ीरो और वन के फॉर्म में। तो कंप्यूटर में मदरबोर्ड आईसी में इतनी सारी कोडिंग करके चीज़ों को सेटअप किया जाता है कि वो उस चीज़ को समझ जाता है कि दो की बाइनरी लैंग्वेज क्या है, प्लस क्या है, सिंबल क्या है, वो चीज़ उसमें सब इनबिल्ट रहती है, डाटा उसमें फीडबैक करके कोडिंग करके बनाया जाता है। तो वही यहाँ पे कह रहा है कि कंप्यूटर पहले से लिखे गए प्रोग्राम के अनुसार चलता है। कंप्यूटर का अपना एक मेमोरी होती है और उसमें डेटा, प्रोग्राम्स, प्रोसेस और रिजल्ट सभी चीज़ें सेव करते हैं। क्लियर है बात, आगे बढ़ते हैं। फिर दिया है कंप्यूटर के फिजिकल पार्ट। फिजिकल मतलब जिसको हम छू सकते हैं, वायर है, ट्रांजिस्टर है, सर्किट है, हार्ड डिस्क है, ये सभी हार्डवेयर कहलाते हैं। जो फिजिकल पार्ट इनको हम छू सकते हैं वो हार्डवेयर कहलाते हैं, और कंप्यूटर के अंदर जो प्रोग्राम या एप्लीकेशन होते हैं वो सभी सॉफ्टवेयर कहलाते हैं, उनको हम छू नहीं सकते। वो प्रोग्राम किए हुए काम पहले से बनाए जाते हैं उनके, जैसे हमारी मेमोरी के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, ऐसे उनकी भी उसमें मेमोरी में सारी चीज़ें इनबिल्ट की जाती हैं। क्लियर है बात। नेक्स्ट पॉइंट है कंप्यूटर का निर्माण एप्लीकेशन चलाने और हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के द्वारा बहुत सी कठिनाइयों का समाधान करने के लिए बना। कंप्यूटर को खेलने के लिए नहीं बनाया गया था, उसको किस इस्तेमाल करने के लिए बनाया गया था, उसकी ज़रूरत थी इसलिए उसको बनाया गया था। बहुत सारी प्रॉब्लम का समाधान खोजने के लिए उसको बनाया गया था। आगे बढ़ते हैं, कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है? लैटिन भाषा का एक शब्द कंप्यूटर था जिसका अर्थ है गणना करना, वहाँ से कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति हुई है। आप जानते भी होंगे, फिर भी मैं आपको बता रही हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये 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 पूछा जाएगा, कंप्यूटर शब्द किस भाषा का शब्द है? लैटिन भाषा का शब्द है। वो शब्द क्या था? कंप्यूटर था। उसका अर्थ क्या था? गणना करना। जो क्वेश्चन पूछा जाता है वही बता रही हूँ आपको। आगे देखते हैं, ऐसा माना जाता है कि पहला कंप्यूटर एनालिटिकल इंजन था जिसका आविष्कार 1873 में चार्ल्स बेबेज ने किया था, इसलिए चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ कंप्यूटर के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है बात, आगे बढ़ते हैं। मगर चार्ल्स बेबेज ने एनालिटिकल इंजन निर्माण करने से पहले ही कंप्यूटर का विकास का काम जारी था और जिसके परिणाम स्वरूप काफ़ी एडवांस कंप्यूटर आज अस्तित्व में आए हैं। क्योंकि ये चीज़ें जब बनी थी तो लोगों ने इसके आगे ज़रूरतें बढ़ गई, बढ़ती गई और उन्होंने अपना और मॉडर्नाइजेशन करके और अच्छे अच्छे सिस्टम्स को डेवलप किया। उसमें बहुत सारी ऐसे मल्टीटास्किंग प्रोग्राम्स ऐड किए हैं कि आप हर एक साथ बैठकर कितने मल्टीपल टास्क को खोल कर क्या क्या नहीं कर सकते हैं। तो ये सब क्या है, मॉडर्नाइजेशन तो है, आधुनिकीकरण तो है। बेसिक किसी बेस, किसी चीज़ का बेस लेकर धीरे धीरे उसमें चीज़ें एडअप करते गए और आज देखिए, आज कंप्यूटर, मैकबुक, लैपटॉप क्या नहीं अवेलेबल है, बहुत कुछ अवेलेबल है। क्लियर है बात। आज की क्लास हमारी यहीं तक। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमने यहाँ पे आज DElEd में कम जो कंप्यूटर सिलेबस है पच्चीस नंबर का पेपर पूछा जाएगा उसकी पहली क्लास थी। हमने यहाँ पे जनरेशन्स के बारे में पढ़ा है, हमने कंप्यूटर क्या है उसके बारे में पढ़ा है, फादर ऑफ कंप्यूटर के बारे में जाना है, जो बेसिक था, जो बेस था। आज ये हमारी फर्स्ट क्लास थी। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.